Yo what's up guys, welcome back to the quick support YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप किसी भी सॉफ्टवेयर का या तो किसी भी गेम का अल्टरनेटिव कैसे ढूंढ सकते हो। आपको कई बार परेशानी आती होगी, जैसे कोई पेड सॉफ्टवेयर आप यूज कर रहे हो एंड आपको मतलब कई बार ऐसे लगने लगता है कि नहीं यार ये सॉफ्टवेयर मेरे को यूज नहीं करना है एंड इसका कोई अल्टरनेटिव चाहिए। तो आप किसी भी वेबसाइट का या तो एप्लीकेशन का अल्टरनेटिव कैसे फाउंड कर सकते हो। सो लेट्स गेट स्टार्टेड. तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि आपको जाना है क्रोम ब्राउजर में। क्रोम ब्राउजर में जाने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है अल्टरनेटिव टू डॉट नेट। जैसे आप ऐसे सर्च कर देते हो सबसे पहले रिजल्ट आपको वही देखने को मिल जाता है। इस पे क्लिक करना है एंड आप इस वेबसाइट पर पहुंच जाओगे। इस वेबसाइट का इंटरफेस कुछ इस तरह से देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ऊपर लिखा हुआ फाइंड एंड उसके बाद आपको एक सर्च बार का ऑप्शन भी मिल जाता है। तो सिंपली आपको इसमें यार डालना होता है और उसका अल्टरनेटिव आपको देखने को मिल जाता है। तो और एप्लीकेशन यहाँ पे नीचे इसका पूरा इन्फॉर्मेशन जान सकते हो कि कैसी एप्लीकेशन है, क्या है, सारा इन्फॉर्मेशन इसमें मिल जाएगा। तो मैं यहाँ पे ऊपर सर्च बार में लिख लेता हूँ फिल्मोरा। जैसे मैंने यहाँ पे फिल्मोरा टाइप किया, देख सकते हो नीचे वंडरशेयर फिल्मोरा ऑटोमेटिक आ गया। इस पे जैसे हम क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो इसके अल्टरनेटिव हमें देखने को मिल जाते हैं। तो सबसे पहले अल्टरनेटिव यहाँ पे एनिमेशन डेस्क, उसके बाद यहाँ पे कैडन लाइव करके आ जाता है एक ऑप्शन और आपको, उसके बाद शॉर्टकट, ओपन शॉर्ट, ये सारे एप्लीकेशन आपको फिल्मोरा के अल्टरनेटिव हैं। तो इन्हें डाउनलोड करके आप यूज कर सकते हो। एंड उसके बाद नीचे आपको और ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं कि फ्री है, पेड है, ये सब कुछ आपको बता देगा, प्लस रेटिंग भी बता देता है। और उसके बाद मान लीजिए कि मुझे जीटीए का अल्टरनेटिव चाहिए तो मैं कैसे फाउंड कर सकता हूँ। तो यहाँ पे सिंपली आपको जीटीए लिखना है एंड नीचे देख सकते हो जीटीए मतलब ग्रैंड थेफ्ट ऑटो का आ जाता है ऑप्शन, सिंपली इस पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो आपको इसके अल्टरनेटिव भी मिल जाएंगे। यहाँ पे देख सकते हो mafia, gangster, just cause, watch dog, multi theft auto, cyberpunk दो हजार सत्तर, टोक्यो बयालीस, ये सारे आपको जीटीए फाइव या जीटीए कोई भी सीरीज है जीटीए की उसके आपको अल्टरनेटिव देखने को मिल जाएंगे। तो इन एप्लीकेशन को, गेम्स को आप यूज कर सकते हो। आपको ये सेम आपको जीटीए की तरह ही देखने को लगेंगे, खेलने को भी जीटीए की तरह ही लगेंगे। ये आपको जीटीए के अल्टरनेटिव देखने को मिल गए। उसके बाद सिंपली यहाँ पे हम टाइप कर देते हैं क्रोम, मतलब गूगल क्रोम। इसका अल्टरनेटिव आपको क्या हो सकता है, यहाँ पे देख सकते हो मोजिला फायरफॉक्स, ब्रेव और भी ब्राउजर नीचे देखने को मिल जाते हैं, जैसे Opera, Chromium, Microsoft Edge, Firefox, Plain ये कुछ करके आपको देखने को मिल जाते हैं सारे सॉफ्टवेयर जो कि गूगल क्रोम के अल्टरनेटिव है। उसके बाद यहाँ पे दूसरी वेबसाइट है जिसका यूज करके आप अल्टरनेटिव फाइंड कर सकते हो। ये वेबसाइट एप्लीकेशन या गेम्स तक ही सीमित नहीं है, इसमें आप किसी गाड़ी का मतलब किसी भी व्हीकल का अल्टरनेटिव ढूंढ पाओगे। तो ये वेबसाइट कुछ इस तरह से काम करती है। सेकंड वेबसाइट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जैसे ही आप उस डिस्क्रिप्शन में पड़े लिंक पे क्लिक करते हैं तो आप इस वेबसाइट पर रीडायरेक्ट हो जाते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो सर्च बार का ऑप्शन मिल जाता है एंड ऊपर थोड़ा सा लिखा हुआ जो वेबसाइट का नाम है, सिंपली आपको यहाँ पे सर्च कर देना है। ऊपर जैसे मैं फोटोशॉप लिखता हूँ, सिंपली गो पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे इसके चौवन ऑप्शन मिल गए हैं, मतलब 54 अल्टरनेटिव है अडोब फोटोशॉप के, जिनका यूज आप कर पाओगे। तो एक एक करके आप खुद पढ़ लेना यहाँ पे कौन कौन से अल्टरनेटिव आपको देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि मैं अभी दूसरी चीज यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे हम जल्दी से सर्च कर लेते हैं क्रोम का अल्टरनेटिव हमें चाहिए था, तो सिंपली यहाँ पे क्रोम लिख के सर्च मार देंगे एंड यहाँ पे देख सकते हो फायरफॉक्स, एज, सफारी, बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं जो कि क्रोम के अल्टरनेटिव इन्होंने बताए। उसके बाद हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं, मतलब गाड़ी का कर लेते हैं, गाड़ी का अल्टरनेटिव चाहिए हमें। जैसे हम थार लिख लेते हैं तो थार का अल्टरनेटिव यहाँ पे क्या हो सकता है, तो यहाँ पे स्कॉर्पियो, मतलब और भी बहुत सारे गाड़ियों के नाम आ गए जो कि इन्होंने अल्टरनेटिव बताए थे थार के, महिंद्रा थार जो गाड़ी है उसकी अल्टरनेटिव। उसके बाद यहाँ पे हम देख सकते हैं और भी हमें ऑप्शन मिल जाते हैं, किसी का भी हम सर्च कर सकते हैं कि कौन सा अल्टरनेटिव हमें किस सॉफ्टवेयर का चाहिए। जैसे कोई भी सॉफ्टवेयर हैवी होता है, हमारे कंप्यूटर पे काम नहीं करता है, तो उसका अल्टरनेटिव आपको मिल जाएगा। तो हम यहाँ पे ओबीएस का यूज करते हैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग करने के लिए, तो सिंपली हम ओबीएस का देख लेते हैं कि इसमें क्या अल्टरनेटिव हो सकता है। तो बहुत सारे नीचे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं यहाँ पे। इस सॉफ्टवेयर, ये जितने भी सॉफ्टवेयर बताए हैं इनका यूज आप कर सकते हो, ये सेम आपको ओबीएस की तरह ही देखने को लगेंगे, ठीक है। तो ये थी दो वेबसाइट जिनका यूज करके आप किसी भी सॉफ्टवेयर का अल्टरनेटिव ढूंढ पाओगे, या तो गेम का या तो किसी भी व्हीकल का। तो बस यार आज के इस वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक मार देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जोर से मार देना, ताकि आप आने वाले वीडियो के अपडेट को मिस ना कर सको। So thank you so much for watching this video.